कह रहे हैं विटामिन B12 सिर्फ जानवरों के मांस से ही मिल सकता है और अगर उसको कृत्रिम रूप से लेंगे तो शरीर फिर उसको सोख नहीं पाता। बी ट्वेल्व को थोड़ा समझते हैं। देखिए, कोई जानवर अपने शरीर में विशेषतया विटामिन B12 नहीं पैदा करता। विटामिन B12 एक बैक्टीरिया पैदा करता है। वो बैक्टीरिया बहुत सारे जानवरों की आंत में पाया जाता है और उन जानवरों में इंसान भी शामिल है। जो बैक्टीरिया विटामिन B12 पैदा करता है वो इंसान की आंत में भी पाया जाता है और बहुत सारे अन्य जानवरों की आंत में पाया जाता है और वही बैक्टीरिया मिट्टी में भी पाया जाता है। हम्म? तो वहाँ से आता है विटामिन B12। अब सवाल ये है कि इंसान को फिर क्यों नहीं मिलता है विटामिन B12 जब उसके अपने ही शरीर में बैक्टीरिया है जो उसका उत्पादन कर रहा है B12 का? इसलिए नहीं मिलता क्योंकि वो जो B12 है जो हमारे शरीर में पैदा होता है बैक्टीरिया के द्वारा, वो शरीर में आंत में इतना नीचे पैदा होता है कि उसका एब्जॉर्प्शन, उसको सोखना, उसका संश्लेषण भी संभव नहीं हो पाता है। तो वो मल के साथ साथ शरीर से बाहर चला जाता है, शरीर से बाहर चला जाता है, लेकिन मिट्टी में वो मौजूद रहता है। अब प्रकृति में जितने भी जानवर हैं वो जब घास खाते हैं या फल वगैरह खाते हैं तो पहली बात तो वो फलों पर कोई रसायन लगा करके उनको साफ नहीं करते। दूसरी बात, वो जिस मिट्टी से खा रहे होते हैं वो बहुधा फर्टिलाइज़र्स वगैरह के अत्यधिक इस्तेमाल के कारण बिल्कुल मार नहीं दी गई होती है। जब आप मिट्टी पर रसायनों का बहुत इस्तेमाल करते हो ताकि उसमें से फसल पैदा हो सके, तो मिट्टी में जो तमाम तरह के बैक्टीरिया होते हैं वो मर जाते हैं। ठीक है, वो बैक्टीरिया भी मर जाता है जो विटामिन B12 पैदा करता है।
लेकिन जानवरों को फिर भी मिल जाता है। कैसे मिल जाता है? कि जानवर ने घास खाई, पत्ती खाई, फल खाया, तो उसने धो पोंछ के नहीं खाया। धो पोंछ के नहीं खाया तो अगर वो फल खा रहा है या पत्ती खा रहा है तो उस पर मिट्टी के बारीक कण पड़े हुए हैं। मिट्टी के उन बारीक कणों में विटामिन B12 भी मौजूद है, क्योंकि मिट्टी में ही वो बैक्टीरिया है जो विटामिन B12 बना रहा है। इंसान जंगल से बाहर आ गया है और हम अपने आप को बहुत ज़बरदस्त रूप से सभ्य वगैरह बोलते हैं, और सभ्यता के नाते हमने दो काम करे हैं। पहला ये कि हमने अपनी मिट्टी को निष्प्राण कर दिया है। हमने अपनी मिट्टी में वो सब रसायन भर दिए हैं जो फसल के लिए उपयोगी हैं। ठीक है, पोटेशियम उसमें डाल दो, नाइट्रोजन उसमें डाल दो, तो ये सब हम उसमें अपना भरते रहते हैं। लेकिन जो चीज़ें फसल के लिए उपयोगी नहीं हैं उनको हम मिट्टी से बिल्कुल मार ही देते हैं। तो इंसान ने मिट्टी से B12 को मार दिया, तो उसमें से जो फिर फसल भी उग रही है उस पर अगर थोड़ी बहुत मिट्टी मौजूद भी है, और याद रखिए आप कितना भी साफ़ कर लें उस पर ज़रा ज़रा से जो कण हैं मिट्टी के वो तो मौजूद रहते ही हैं, लेकिन उनमें B12 नहीं होता, क्योंकि आपने मिट्टी की दुर्गति कर डाली है। और अगर उस पर थोड़ी बहुत मिट्टी मौजूद भी रह गई, उस पर थोड़ा बहुत B12 मौजूद भी रह गया, तो पहले तो आपके हाथ में आने से पहले चाहे चावल हो, चाहे गेहूं हो, चाहे सब्जी हो, चाहे फल हो, उसको तमाम तरीके की यांत्रिक और रासायनिक प्रक्रियाओं से गुजारा जाता है। कभी उसका छिलका उतारा जा रहा है, कभी उस पर कोई स्प्रे करा जा रहा है, और उसके बाद जब वो आपके घर पहुंचता है तो आप भी उसकी ज़बरदस्त रूप से सफाई करते हो। तो दो तरफा मार पड़ी। अब उस पर B12 बचा ही नहीं। जब उस पर B12 बचा ही नहीं तो फिर आप चिल्लाते हैं कि हाय हाय B12 नहीं मिल रहा, और B12 मुझे मिलेगा मेमना मार के, भेड़ मार के, बकरा मार के, मुर्गा मार के। आपने कभी ये सोचना ही नहीं चाहा कि उस बकरे को या मुर्गे को B12 कहाँ से मिल गया। उस मर, उस बकरे को, मुर्गे को भी B12 उसी मिट्टी से मिला है जिस मिट्टी से आपके लिए फसलें आती हैं। बात समझ में आ रही? लेकिन अब हमने ये अपनी दुर्गति तो कर ही ली है।
फिर भी ये तर्क कतई न दिया जाए कि विटामिन B12 मिलता नहीं है सब्जियों में, इसी से ये सिद्ध होता है कि प्रकृति चाहती है कि हम जानवरों को मारें। नहीं साहब, प्रकृति ने तो ऐसी व्यवस्था बिल्कुल कर रखी थी कि विटामिन B12 के लिए आपको किसी जानवर को मारना ना पड़े। प्रकृति ने कह रखा था कि तुम पत्तियां खाओ, फल खाओ, सब्जियां खाओ, अन्न के दाने खाओ, उसमें तुमको B12 मिल जाएगा। ठीक वैसे जैसे जंगल के तमाम जानवरों को मिल जाता है B12। उन्हें कैसे मिलता है B12, थोड़ा सोचिए। जैसे उनको मिल जाता है वैसे ही आपको भी मिल जाता है। लेकिन पहली बात, हमने अपनी मिट्टी को बेजान करा, और दूसरी बात, हमारे पास जो उस मिट्टी से पैदावार आ रही है वो तमाम तरीके के रसायनों में डूब के आ रही है, इसीलिए हमें B12 नहीं मिल रहा है। इसमें प्रकृति का कोई दोष नहीं है। और B12 की दुहाई देके ये मत सिद्ध करिएगा कि साबित हो जा रहा है कि प्रकृति ही चाहती है माँसाहार करें। नहीं, प्रकृति ऐसा नहीं चाहती है। खैर, B12 अब आए कहाँ से? तो उसके लिए आपको सप्लीमेंट्स लेने होंगे, या उसके लिए आपको B12 fortified food लेना होगा। और जैसे ही मैं ये बोलूँगा, बहुत लोग बिल्कुल चिल्ला पड़ते हो, कहते हैं अरे अरे ये तो कृत्रिम हो जाएगा, हम शरीर में B12 क्या सप्लीमेंट्स के माध्यम से पहुंचाएं। अच्छा, तो अभी ये जो कोविड महामारी फैली हुई है, इसकी जो वैक्सीन बनेगी वो भी तो कृत्रिम है ना, उसको क्यों पहुंचा रहे हो शरीर में? और पोलियो की दवाई और टिटनेस का टीका और DPT और चेचक और तमाम तरीके के जो तुम वैक्सीनेशंस लेते हो, वो क्या जंगल में पाए जाते हैं, पेड़ों पे लगते हैं, प्राकृतिक हैं? वो भी तो फैक्ट्रियों में ही निर्मित होते हैं ना। जब तुम बुद्धि लगा करके फैक्ट्रियों में निर्मित वैक्सीन अपने शरीर में ले लेते हो, अभी कोरोना की वैक्सीन आएगी, कितने लोग हैं जो कहेंगे नहीं चाहिए, तो फिर फैक्ट्री में निर्मित विटामिन B12 लेने से इनकार क्यों? मैं बताता हूं इनकार क्यों। क्योंकि जब तुम टिटनस की वैक्सीन लेते हो तो उसमें तुम्हारा स्वार्थ है कि तुम्हारी जान बचेगी, लेकिन जब तुम B12 का सप्लीमेंट लेते हो तो उसमें तुम्हारा कोई निजी स्वार्थ नहीं है। B12 का सप्लीमेंट लेने से तुम्हारी जान नहीं बच रही, बकरे की जान बच रही है। अपनी जान बचाने के लिए तुम शरीर के भीतर दवाई प्रविष्ट कराने को तैयार हो जाते हो, लेकिन बकरे की जान बचाने के लिए तुम सप्लीमेंट की एक गोली भी खाने को तैयार नहीं हो जाते। तुम कहते हो अरे ये तो आर्टिफिशियल बात हो गई ना, जैसे कि बाकी तुम्हारा रहन सहन जीवन शैली पूर्णतया प्राकृतिक हो। सिर्फ B12 सप्लीमेंट ही आर्टिफिशियल है, और तुमने जो कपड़े पहन रखे हैं क्या पेड़ों पे उगते हैं? ये जो चश्मा लगा रखा है हाँ, ये तुमने किस पेड़ से उतारा बताओ? जब हमारी जीवनचर्या में सब कुछ ही या बहुत कुछ कम से कम हमारे द्वारा ही निर्मित है, तो निरीह प्राणियों की जान बचाने के लिए अगर तुमको B12 भी फैक्ट्री में निर्मित करके खाना पड़ रहा है तो क्यों शोर मचा रहे हो? कौन सी बड़ी बात हो गई? बिल्कुल ठीक कर रहे हो। अभी डॉक्टर लिख देगा कैल्शियम की कमी है तुम्हारे शरीर में, तो कैल्शियम के लिए क्या तुम जाते हो कि मैं और अब सब्जियां खाऊंगा और फल खाऊंगा जिनमें कैल्शियम मिलेंगे? जैसे ही तुम्हें बताया जाता है शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई, तुरंत क्या करते हो? जाके कैल्शियम की गोलियां फांकनी शुरू कर देते हो, हाँ या ना? हो सकता है कि तुम उसके साथ साथ ऐसे भोजन की मात्रा भी बढ़ा दो जो कैल्शियम से परिपूर्ण है, लेकिन साथ ही साथ गोलियां लेने में तुम्हें कोई परहेज तो नहीं होता ना। हम्म, स्त्रियों को बता दिया जाता है कि आपके शरीर में आयरन की कमी है, तो ठीक है भाई, वो भाजी इत्यादि खाना शुरू कर देंगी, पालक खाना शुरू कर देंगी, लेकिन साथ ही साथ आयरन की गोलियां भी लेना शुरू कर देंगी। अपने शरीर की बात आई तो तुम्हें गोली लेने में कोई आपत्ति नहीं होती, लेकिन पशु के शरीर को बचाने के लिए B12 लेने में तुम ऐसे हो जाते हो कि अरे देखो मैं वीगन हो गया तो मुझे B12 लेना पड़ रहा है, मेरे साथ बड़ा अत्याचार हो गया, ये वीगन होना बड़े झंझट की बात है, B12 खाना पड़ता है। ठीक है, B12 छोड़ दो, कोविड का टीका भी मत लगवाना। ये जो विटामिन सी और ए और बी और 10 गोलियां तुम झट से फांक लेते हो, इनको भी कहीं मत फांकना, क्योंकि ये सब भी तो कृत्रिम है, आर्टिफिशियल है, इनको क्यों ले रहे हो? चुपचाप B12 का सप्लीमेंट लो और पशुओं से प्रेम करना सीखो। और इसमें एक चीज़ और आगाह किए देता हूँ, जब B12 का सप्लीमेंट ले रहे हो तो पहले जांच लेना कि कहीं वो सप्लीमेंट भी तो जानवर को मार के नहीं बनाया गया है, डब्बे पर लिखा होगा, पढ़ लेना पहले। वीगन सप्लीमेंट्स आते हैं, उनका ही इस्तेमाल करो।